हेलो एवरीवन, आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट लेक्चर में हमने संगीत से संबंधित कुछ Question किए थे, तीन Question हम पहले कर चुके हैं, तो अब फोर्थ Question करते हैं। आइए स्टार्ट करते हैं। संगीत के भाव पक्ष और कला पक्ष की विवेचना करो। सबसे पहले बात यह है कि संगीत में दो पक्ष होते हैं आपके, भाव पक्ष और कला पक्ष। भाव पक्ष जैसे ही नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, भावों को प्रस्तुत करना, और कला पक्ष यानी कि कला को प्रस्तुत करना। तो एक कलाकार कैसे अपने भावों को और कला को प्रस्तुत करता है, देखते हैं। सबसे पहले पढ़ेंगे हम भाव पक्ष के बारे में। संगीतकार कला, स्वर, लय और ताल के माध्यम से अपने मन के भावों को प्रकट करता है। जो संगीतकार है किसके माध्यम से अपने भावों को प्रकट करेगा? स्वर, लय और ताल के माध्यम से। सुर, लय और ताल का सहारा लेकर के वो अपने भावों को प्रकट करेगा। जब कलाकार संगीत के द्वारा सूक्ष्म से सूक्ष्म भावों को भी स्पष्ट कर देता है, यानी कि छोटे से छोटे भाव को भी अगर एक कलाकार अपनी बात को प्रस्तुत कर, स्पष्ट कर देता है, तो उसका संगीत कैसा माना जाता है? भावपूर्ण। और कहीं ना कहीं कलाकार का कर्तव्य भी बनता है कि जो बात अपनी कहना चाहता है तो वो एक ऑडियंस तक अच्छे से स्पष्ट करे। जो कलाकार संगीत द्वारा दूसरों की भावनाओं को जितना अधिक प्रभावित करेगा, उसका भाव पक्ष उतना ही प्रबल होगा। प्रबल का मतलब होता है उसका भाव पक्ष उतना ही मजबूत होगा। एक कलाकार का कर्तव्य बनता है कि जो भी बात वो अपने गाने के थ्रू, वादन के थ्रू एक ऑडियंस तक पहुंचाना चाहता है तो वो अच्छे से स्पष्ट कर पाए। अगर वो उतने अच्छे से पब्लिक को नहीं समझा पाता तो वो एक अच्छा कलाकार भी नहीं माना जाएगा। तो कलाकार का प्रथम कर्तव्य बनता है कि जो बात वो गा रहा है या बजा रहा है, वादन के थ्रू अपनी कला को प्रस्तुत कर रहा है, तो अपनी बात को वो बहुत अच्छे तरीके से पब्लिक के सामने स्पष्ट कर पाए। तो आगे बढ़ते हैं अब कला पक्ष के बारे में। कला पक्ष में यही था कि जब कलाकार अपने भावों के साथ साथ कला को स्वरों के चमत्कारों, विभिन्न लयकारियों और अलंकारों से सजाकर प्रस्तुत करता है तो उसका वह संगीत कलापूर्ण कहलाता है। कलाकार अपनी कला को कैसे प्रस्तुत करेगा? स्वरों के चमत्कारों, विभिन्न लयकारियों। लयकारियां ये क्या होती हैं आपको आगे जब आप चैप्टर करोगे लय का तब आपको समझ में आ जाएगा। लयकारियां जैसे दुगुन, तिगुन, चौगुन, आठ गुण, मतलब कोई जैसे गाने की स्पीड है, लय है वो आपकी दुगुन चल रही है तो गाते गाते उसको चौगुन में चले जाना, मतलब चार गुना उसकी स्पीड बढ़ा देना, फिर आठ गुण या आठ गुना उसकी स्पीड कर देना। तो इस तरीके से विभिन्न लयकारियों का एक कलाकार प्रयोग करता है और अलंकारों से सजाकर, विभिन्न स्वरों के द्वारा वो सजाकर जो अपने गाने को प्रस्तुत करता है तो वह संगीत क्या कहलाता है? कलापूर्ण संगीत। जब एक कलाकार स्वरों के चमत्कारों, विभिन्न लयकारियों, अलंकारों से सजाकर प्रस्तुत करेगा वो आपका संगीत कलापूर्ण होगा।
संगीत में भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों का समन्वय होना चाहिए, क्योंकि मनोभावों को प्रकट करना कलाकार का प्रथम कर्तव्य है। यहाँ पे ये कहना चाह रहा है कि संगीत में भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों ही बराबर होने चाहिए। क्यों? क्योंकि मनोभावों को जब प्रकट करना कलाकार का प्रथम कर्तव्य है। मनोभाव मतलब मन के भाव को जब प्रकट करना एक कलाकार का प्रथम कर्तव्य बनता है कि अपने भाव को अच्छे से स्पष्ट करे, क्लियर करे और उसे अलंकृत करना ही, मतलब उसको आ, कला के द्वारा अलंकृत करना कलाकार की क्या मानी जाती है, संगीत की कुशलता। ठीक है, तो भाव पक्ष और कला पक्ष आपको समझ में आ गया होगा। फिफ्थ Question करते हैं कि संगीत के कितने रूप हैं, प्रत्येक का संक्षिप्त वर्णन करो। तो आपके संगीत के दो रूप हैं, कौन कौन से हैं? क्रियात्मक संगीत और संगीत शास्त्र। क्रियात्मक संगीत आप इंग्लिश में इसको प्रैक्टिकल music और संगीत शास्त्र यानी कि जो music की थ्योरी होती है आप उससे ले सकते हो। ठीक है, तो क्रियात्मक संगीत क्या होता है? क्रियात्मक संगीत संगीत के अंतर्गत गायन, वादन और नृत्यों की क्रियाएं आती हैं। ये तीन क्रियाएं आती हैं क्रियात्मक संगीत में, गायन, वादन और नृत्य। संगीत का रूप कानों द्वारा सुना जाता है। जब एक आ, कोई गाने वाला या बजाने वाला है तो हम उसका संगीत कैसे सुनते हैं? अपने कानों के द्वारा। अगर कोई नृत्य कर रहा है तो उसका नृत्य हम नेत्रों के द्वारा देखते हैं, नेत्रों द्वारा देखा जाता है। गायन वादन का संबंध हमारे कानों से है। संगीत के क्रियात्मक रूप में, मतलब जो संगीत का प्रैक्टिकल पार्ट है उसमें क्या आता है? राग आते हैं, गीत के प्रकार। गीत के प्रकार यहाँ पे गायन शैलियों से हैं, जैसे गाय सॉरी गजल, भजन, ये सब हो गया आपके, तो इसी में ही आते हैं ये सब। आलाप, ताने, सरगम, झाला, गत, मींड आदि साधना आती हैं। ये संगीत का क्रियात्मक पक्ष बहुत महत्वपूर्ण है। तो ये बात तो आपको वैसे नॉर्मली भी पता है कि प्रैक्टिकल पार्ट बहुत ज्यादा मायने रखता है संगीत में। संगीत संगीत शास्त्र। संगीत शास्त्र आपका दो प्रकार का होता है। क्रियात्मक संगीत शास्त्र, जिसमें कि क्रियात्मक संगीत संबंधी अध्ययन आता है। क्रियात्मक संगीत जो आपका है वो आपका एक संगीत शास्त्र का भी हिस्सा है। जैसे कि रागों का परिचय, स्वरलिपि लिखना। हम राग गा रहे हैं, ये हमारे प्रैक्टिकल का हिस्सा है, जैसा कि हमने क्रियात्मक संगीत में देखा। उसी तरीके से उन्हीं रागों का जब हम परिचय लिखते हैं, स्वरलिपि लिखते हैं, तो ये हमारे किसका पार्ट माना जाता है? एक संगीत की थ्योरी का, संगीत शास्त्र का। तान आलाप, तान आलाप हम गाते हैं, लेकिन उससे पहले जो हम लिखते हैं तो हमारे किसका पार्ट है ये? संगीत शास्त्र का। मिलते जुलते रागों की तुलना करना, ये सब किसमें आता है? क्रियात्मक संगीत शास्त्र में आता है। ठीक है, अब है संगीत का दूसरा पक्ष। एक पक्ष तो हम बता चुके, अब दूसरे पक्ष की बात करते हैं। शुद्ध शास्त्र का अध्ययन, इसमें संगीत, नाद, जाति, मतलब जो थ्योरी के पार्ट हैं आपके, वो आपके किसमें आते हैं? संगीत शास्त्र में। संगीत की थ्योरी क्या है आपके, जैसे संगीत किसे कहते हैं, ये सब आपके किसमें आ गई? music की थ्योरी में। नाद की डेफिनेशन, जाति, आरोह अवरोह, स्वर, लय, ताल, मात्रा आदि शब्दों की जो परिभाषा है, ये आपकी music की थ्योरी है। तो संगीत शास्त्र है ये आपका। संगीत का इतिहास संबंधी अध्ययन आता है। Thank you.